हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome to my another blog. और कल है मार्गशीर्ष मास का पहला gurubar और इसीलिए आज बुधवार है, तो आज से ही सारे जो प्रिपरेशन है, हाँ, जो कोई भी उड़ीसा से है तो वो लोग समझ पाएंगे कि आज ही हम लोग सारी तैयारियां करते हैं कल puja के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो लाल मिट्टी होता है वो मिट्टी को अभी मैंने पानी से थोड़ी देर के लिए भिगो दिया है, वो अच्छी तरह से सेट हो जाएगी थोड़ी देर में। और यहाँ पे अल्पना के लिए बहुत लोग, अ, चावल को, अ, पीस के उसका अल्पना देते हैं, बट हम लोग का जो सेकेंड gurubar नहीं जाने तक हम लोग नहीं डालेंगे, शायद इस तरह से है हम लोग इन लॉस में। तो वही इसीलिए मैं चौक यहाँ पे भिगो रही हूँ। और पाउडर वाला चौक भी मेरे पास था तो वो वाला अच्छा वाइट वाला कलर नहीं आ रहा है, इसीलिए मैं ये चौक जो है नॉर्मल से जैसे बच्चे लोग लिखते हैं वो इसी चौक को मैंने थोड़ी देर पानी में भिगोया है। बस उसके बाद मैं ग्राइंडर में पीस लूँगी तो वो पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो लाल मिट्टी को मैंने भिगोई थी पानी में वो, अ, बहुत जल्दी ही, अ, सेट हो गया था। तो यहाँ पे देखिए अल्पना के लिए मैं पहले से ऐसे रा-, सर्कल वाला बना देती हूँ और आधा घंटे के बाद मैं अल्पना दूँगी उसके ऊपर। और ये जो लाल मिट्टी देख रहे हैं ना, मैं एक्चुअली हमारा शादी को अभी 11 साल हो चुका है, बट, अ, कभी भी मुझे ये मिट्टी कोलकाता में नहीं मिलती, बट इस बार कैसे पता नहीं, हस्बैंड गए थे puja की शॉप में तो मांगा तो वो मिल गया। तो अच्छा है, gurubar के दिन ऐसे लाल मिट्टी के ऊपर अल्पना डालने से बहुत अच्छा लगता है। अ, जैसे उड़ीसा में, अ, हम लोग, अ, अ, ऐसे लाल मिट्टी के ऊपर ही अल्पना डालते हैं ये gurubar को। तो और दूसरा बहुत सारे काम रहता है, मतलब, अ, डिनर तो मैंने बना चुकी थी, बट ढेर सारा बर्तन भी हो गया था, तो मुझे रात को ही साफ़ करके सोना है क्योंकि उम, gurubar को झूठा बर्तन नहीं रखते हैं। तो रात को देखिए डिनर बनाने के बाद में सारे बर्तन मैंने यहाँ पे क्लीन कर दी थी। और ये सारे जो puja का बर्तन है मैं दूसरा रखती हूँ सिर्फ puja के लिए, तो वो भी मैंने साफ़ करके रख दिया है सुबह के लिए, क्योंकि सुबह सुबह कल उठने के बाद फिर से puja का बर्तन साफ़ करके सारे काम करना बहुत, अ, मतलब डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है, इसीलिए मैं आज ही सारे क्लीन करके रख दिया है। और ये देखिए जो लाल मिट्टी मैंने अप्लाई की थी वो सूख गया था, तो अभी ऊपर से जो चौक मैंने, अ, ग्राइंड करके रखा था वो मैंने यहाँ पे अल्पना डाल रही हूँ। और ये रहा नेक्स्ट डे यानी कि gurubar के दिन। और सुबह सुबह हम लोग, अ, ऐसे जो बाहर अल्पना देते हैं ना, वो अल्पना के ऊपर ऐसे दिया वगैरह रखते हैं, फूल वगैरह रखते हैं, अ, तो भगवान को मतलब आवाहन करते हैं जैसे बोलते हैं, तो वो सुबह सुबह उठ के ही करना पड़ता है। उसके बाद ही हमारा घर में puja होता है और कुछ जो बनाने का, अ, चीज़ होता है वो हम लोग बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं दीप वगैरह लगा दी थी और कुछ रात को मैं भूल गई थी puja का बर्तन साफ़ करने के लिए, तो वहाँ पे ये जो सारे puja का बर्तन, अ, मैंने यहाँ पे साफ़ कर रही हूँ।
और जो पहला वाला गुरुवार होता है, वैसे ज़्यादा कुछ नहीं बनता है, बस राइस, दाल एंड सूखा सब्ज़ी एक बनता है, साग बनता है एंड जो करी जिसे नॉर्मल हम हम लोग का बोलते हैं घाटो तरकारी, वो बनता है और बस खीर बनता है और आ, किस किस के घर में डिफरेंट टाइप्स की कुछ स्वीट वगैरह बनता है और यहाँ पे डोसा वगैरह कुछ बनेगा तो इसके लिए मैंने उड़द दाल एंड चावल भी भिगा दिया था और यहाँ पे आगे मैंने पूजा करने के लिए और पहले हम लोग जो इस पूजा में पहले जो फ्रूट्स होता है वो पहले पूजा करते हैं, उसके बाद हम लोग जो भी बनाते हैं वो दोबारा हम लोग पूजा करते हैं। तो दो बार गुरुवार को पूजा करना पड़ता है। तो ये जो पहला वाला पूजा मैं कर रही हूँ, जो फ्रूट्स दे के भगवान को पूजा करते हैं, वो वाला मैंने पहले पूजा कर दिया था। और यहाँ पे देखिए मैं जो सुबह दिया जलाई थी अभी तक अभी जल रहा है, मतलब मैं थोड़ा ज़्यादा बड़ा दिया लगाई थी तो अभी तक जल रहा है। और अभी मैं स्टार्ट करूँगी जो कुकिंग वगैरह करके पूजा करना पड़ता है, वो सारे जो राइस दाल बनता है, सारी चीज़ें अभी मैं बनाना स्टार्ट करूँगी। और मेरे दोनों बच्चे अभी तक सो रहे हैं। मैं सुबह ही उठ के ये सारी चीज़ें ख़त्म कर लेती हूँ ताकि वो लोग उठने से पहले ही मेरा ये जो सारे जो काम है वो फिनिश हो जाए तो अच्छा रहे, फिर दोनों बच्चे का काम शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए मैंने राइस बिठा दिया है और दूसरी साइड में दाल भी बिठा दिया है और यहाँ पे कुछ जो ड्राई सब्जी बनेगा वो मैंने बिठा दिया है और साग भी मैंने साइड बाय साइड क्लीन कर चुकी हूँ। और जो करी बनेगा अभी इस बार चना दाल और जो सारी जो सब्जी वगैरह मिला के मैंने बॉईल कर दिया था, बस उसको मैं तड़का लगाऊंगी। यहाँ पे देखिए साग को भी मैंने साइड कर दिया था। और ये वीडियो तो मैंने फास्ट फास्ट दिखा रही हूँ, बट बहुत तकलीफ़ होता है यार दोनों बच्चे के साथ कोई भी पूजा वगैरह हो जाए ना तो बहुत <laughs> मतलब मुश्किल हो जाता है। और कोई भी चीज़ को अगर आप इंटरेस्ट के साथ करो ना तो वो आपको बोरिंग या डिफ़िकल्ट नहीं लगेगा। तो और यहाँ पे देखिए मेरा जो करी है वो मैंने तो बॉईल कर लिया था, अभी तड़का भी लगा दिया है और ऑलमोस्ट अभी बन के रेडी हो गया है मेरा सारा खाना। और यहाँ पे मैंने खीर बना रही हूँ, तो खीर के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा घी लेके काजू एंड किशमिश को थोड़ा सा सेलो फ्राई करके निकाल लूँगी, फिर मैं फटाफट खीर बनाऊँगी। और यहाँ पे देखिए मेरा ऑलमोस्ट खाना बन के रेडी हो चुका है। बस लास्ट में मैं ये डोसा बना रही हूँ। और ये जो डोसा होता है ना, ये आ, मतलब हमारे उड़ीसा में चकुली बोलते हैं। और ये तो हर गुरुवार में मतलब मस्ट होता है, आपको बनाना ही पड़ता है हर घर में। आ, तो ये छोटा छोटा ही मैं बनाऊंगी, पूजा के लिए बनाती हूँ तो छोटा छोटा ही बनाती हूँ। बस मेरा सारे खाना बन के रेडी हो गया था। तो यहाँ पे दोबारा जो जो भी बनाई थी वो सारी चीज़ें अभी मैं पूजा कर रही हूँ दोबारा और आरती कर रही हूँ। और इस साल का पहला गुरुवार का एक्सपीरियंस जो भी था मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। Till then stay.